वेल्कम तू मैं चैनल अलिन वन निस्टा तो आज जो हैं कोश्चिंस वह हैं करेंट अफेर्स और कुछ साइन्स की कोश्चिंस हैं जो मुस्सक्राइब से पूछे जाते हैं खास करके भी आरार भी जेए आने वारा है तो इसमें बहुत ही इंपोर्टेंट है इकोश्चिंस तो करेंट अफेर्स से स्टाट करते हैं फिर्स कोश्चिंस लेते हैं विच कंट्री हैस वन था होस्टिंग राइट फोर थो थो थूजन नाइटी एडिशन ऑफ द अफ्ट अफ्रिकन कप ऑफ नेशन गना कैन्या साउथ आफ्रिका एजिप्ट तो इसका जो राइट आफ वह है एजिप्ट तो इजिप्त जो है उसके पास इसके राइट है? फरस्न एजुटारस की चायफ में टो सब्सक्राइब। ही थ्रचाइब। की टोनिली यक्षी 550 लहन्य ख़का से फिरला में जो हुदुर। में हो था व्यूर इस में तो गोशन आपकी यहांपर कबर होते हैं क्योंकि रास्ट यह का कोशन भी में पूछा जाता था व्यूरस एस में 2018 में वह था जो दिसंबर में हुआ था और अभी जो है उसाका में होने वाला next ठीक है next question है Unstoppable My Life So Far Book Return By तो यह जो बुक है वो किसके द्वारा लिखी गई है Unstoppable My Life So Far तो यह बुक लिखी गई है मारिया सारपवा option में थे सारप गांगुली, पीवी सिंदू, मैरी कॉम, मारिया सारपवा इसका वी जो रहा है, राइट आंसर है देखिए सभी question बहुत important है वीडियो को pause किये बिना जो है पूरा continues देखिए आप चाहिए तो questions को लिख के जो है solve कर सकते है next question है fourth number का डीगोकेश related to which game तो डीगोकेश कल भी हमने एक वीडियो बनाया था उसमें है डीगोकेश जो है वो किस game से related है तो इसका right answer है 6 अच्छा जो डीगोकेश है जो कल मैंने आपको बताया था इसका है तो यह जो है 12 years or 17 months के तो यह वोल्ड के second number के जो है champion जो है वो बने हुए है वोल्ड के second number India's youngest grandmaster का title ने में आया है next question लेते है go bid mobile application and wave platform launched by तो जो go bid है go bid का full form क्या सबसे पहले तो यह देख लेते है go bid means go for government B for bond I for investment D for destination तो go bid जो है वो mobile application जो है and wave platform launched by तो किसकी दोर लाँच की गई वो है NSE अब NSE क्या है National Stock Exchange और इसकी जो chairman ने वो है Ashok Ashok जी जो थे वो पहले थे Ashok चावला जी National Stock Exchange जो है वो कब established हुआ था वो हुआ था 1994 इसमें हमने काफी सारी questions जो है cover कर लिये है Next question लेते है Next question है Prime Minister Narayanth Modi will inaugurate the National Museum of Indian Cinema in which city तो जो अभी अभी हाल ही में जो PM Narayanth Modi जी ने जो है inaugurate किया है National Museum का Indian Cinema वो कौन सी सिटी में है तो वो है गुर्गाउं इसका right answer है गुर्गाउं Next question देखते है Okay तो next है Who has been appointed the new railway board share में तो जो railway से related हम का इसमें importance दे रहे हैं railway के exam के लिए तो जो railway का जो हम देखे हैं अगर तो railway में Who has been appointed इसका जो है VK यादब वी के यादब का full form है विनोथ कुमार यादब जो है अभी newly appointed हुए railway board के chairman के रूप में इससे पहले जो थे वो थे अस्वनी लोहानी जी तो दो question हमारे जो पहले बाले हैं वो भी cover हो रहा है अश्वनी लोहानी जी थे इससे पहले और अभी जो new recently जो है अपॉइंट हुए है वो है विनोथ कुमार यादब railway board के chairman ओके next question लेते हैं 8th number का next question है रमाकांथ अच्रेकर पास्ट अभी following a heart attack he was a veteran तो जो अभी अभी इनका जो है निधन हो गया है ये किस से संबंदित थे heart attack से तो ये जो थे रमाकांथ अच्रेकर ये जो थे सचिन दिंदुलकर के जो थे कोश रहे हैं इनका जो निधन हो गया है ओके ये करकेट कोश थे next लेते हैं next देखते हैं वीर सावरकर international airport has been declared as an authorized immigration check post for entry into exit from India this airport is located at question बहुत लंबा चोड़ा वीर सावरकर international airport तो ये कहां पर जो है located है तो इसका जो right answer है वो है वीर सावरकर port player okay इसका answer क्या है port player में जो है located है वीर सावरकर international airport has been declared as an authorized immigration check post for entry into entry or exit from India next question देखते हैं 10th प्रसार भारती launched two science communication initiatives प्रसार भारती ने two science के अभी new recently channels launch की है ठीक इसे पहले इस रो ने जो है पहल करते हुए जबाद with student जो है वो launch किया था ठीक है अभी जब प्रसार भारती ने लाँच के तो इसका नाम क्या है इस channel का DE science and India science बहुत ही अच्छा कोशन है दोस्तों ये रिसेंटली एक्जाम्स में जरूर भूशा जाने वाला है okay next question लेते है which country will hosted the moment's world boxing championship 2018 2018 को जो है किसने host किया था हां तो इसका जो Russia, China, Bhutan इसमें none of these answer right है क्योंकि जो इसका जो 2018 boxing championship जो है वो इंडिया ने किया था तो option में ही नहीं है तो इसका answer किया none of these किसने launch किया था ओ सरी किसने किया था ये इंडिया ने next question देखते है next question who among the following has been named as the 2018 confederation of african football player of the year किसको जो है इसका option है कलाइडू, कुलावली, डिडिया, ड्रोगा, जॉर्ज तो इसका जो answer है सही वो है मुहम्मद सला मुहम्मद सला जो है वो african football player of the year है next question is IRCTC देखे, बहुत अच्छा question IRCTC is related the railway subsidiary will offer insurance of up to कितने रुपीज का INR for free for air passenger who book their tickets to its portal तो कितने का free charge उन्होंने रखा हुआ है ये रखा है 50 lakhs 50 lakhs तक का ये जो समझता हुआ है वो भारती एकसर के साथ हुआ है IRCTC का जो है agreement हुआ है ये 50 lakhs तक के लिए है next question देखते हम ये भी पूचा ही जा सकता है कि किस के साथ हुआ है agreement है ये किस के साथ हुआ है भारती एकसर के साथ IRCTC का agreement हुआ next question है who is the author of the book title we are displaced we are displaced जो है इसके author कौन है इसकी author है मलाला यूसुफ अफजाई ठीक है इसका full name My Journey and Story for Refusing Girl Around World इसका full name है तो who is the author of the book title we are displaced इसका right answer है मलाला यूसुफ जाई ये novelist भी है इनको साहित तिक इनको जो है Nobel परुसकार भी मिल चुका है मलाला जी को next जो है 15th which state has announced interest free loan of 2 rupees 3 lakhs for women self-help group WSHGS in the state तो देखिए इसका full form है ये भी question में पूछा जा सकता है कि what is the mean full form of WSHGS जितने भी full form है तो आप बिल्कुल ध्यान से पढ़ते चलिए तो इसका right answer है वो है Odisha Government तो Odisha Government जो है Mission सकती नाम से जो है इसका launch किया है जिसमें जो है Women's को जो है 3 lakhs की help दी जा रही है loan, free loan दे रहे है अब तो रुपीज 3 lakhs के रहे है ओके Next question देखते है 16th Prime Minister of Norway has arrived in New Delhi on a 3-day state visit to India Name the capital of Norway ओके देखिए कितना हुमा की question पुछा है Simple question है Name the capital of Norway तो Norway की जो capital है वो क्या है, वो है Oslo Okay, next question देखते हैं Next question है Asia Pacific Screen Award APS-C 2018 for West Performance by an actor male event for Monto Monto क्या है Monto जो है नंदिताजास की लिखी हुई एक script है जो कि पाकिस्तान राइटर के नाम पर जो है movie बनी हुई है Monto Okay, तो इसके जो है इसे West Performance के लिए जो actor है जनको यह award मिला हुआ है APS-C 2018 वो है Nawajuddin Siddhikhi Okay, next question देखते है Player Anoop Kumar is related with which of the following sport? तो Player Anoop Kumar जी जो है वो किस sport से जो है related है तो इसका answer है hockey, wrestling, कबड़ी कबड़ी में जो है कितने प्लेयर होते है 7 और वेस्बॉल में जो लास्ट वीडियो में हमने बताया था 9 प्लेयर होते है और रगवी जो है वो सबसे ज़्यादा इसमें 15 प्लेयर होते है तो यह कुछ questions है बल्कुल ध्यान रखे कबड़ी में कितने प्लेयर होते है वेस्बॉल में कितने प्लेयर होते है पोलो में कितने होते है वाटर पोलो में कितने होते है बहुत ज़्यादा questions पूछे जाते है इससे related चलि नेक्स्ट question देखते है अजगावाद is the capital city of बहुत मुश्किल है तुर्कमेनिस्तान की capital है यह और इसकी currency जो है वो है मननत नेक्स्ट question लेते हैं PM of Bhutan पर हम Prime Minister of Bhutan Dr. Lotte is on a three day official visit of India इसमें PM का नाम भी है भूटान के याद से ध्यान से पढ़िए इसको what is the currency of Bhutan भूटान की currency है नगलत्रम नगलत्रम नेक्स्ट कोशन देखते हैं नेक्स्ट कोशन science related day who discovered sale in 1665 sale जो है उसको discover किस ने किया था ठीक है वो किया था इसमें options है robot hook, robot crew तो इसका right answer है robot hook friends देखेए मैं कुछ भी तयारी ही कर दे हूँ अगर कुछ mistakes होती है तो please comment करके बता देजिए आप मैं उनको सुधारने की कोशिश करूँगे और वीडियो अच्छे लगती तो please like कीज़े share कीज़े and subscribe कीज़े next question लेते है transportation of food in plants takes place through transportation of food in plants transportation of food in plants takes place through किस के तुरू होता है यह होता है flowing के तुरू ठीक है यह जो food जो पहुचाने का काम करता food chain को बनाया रखने का काम flowing करता जायलम जो है वो अगर water supply की बात करते हैं तो वो water supply को जो है प्लांट सक भेशता है तो वो रूट के थुरू भेशता है तो यह कौन करता है जायलम water की बात करेंगे तो जायलम और food की बात करेंगे तो फ्लायम next question लेते है next question है after wound और cut in a body blood coagulate through जब रक्त का था ठक्का बोलते हैं जमने के लिए जो responsible body blood coagulate through किसके through होता है body blood coagulate तो वो होता है platelets के through जो platelets से वो command करता है कि कौन सा कहाँ chemical है किस तरह से okay next question दिखने हूं who had given the theory of evolution of species by natural selection तो किसने दिये ये theory ये दिये है Charles Darwin जो इसका एप्शन है वो सही है इनका पुरा नाम है Charles Darwin इन्हों ने जो उत्त परिवर्तन का सिध्धान दिया है हिंदी में से बुड़िंगे और इंग्लिश में है revelation of species by natural selection जो किसने दिया है Charles Darwin next question is the estimation of the age of the earth is done by इसका simple answer है बल्कुल uranium dating जो अगर uranium dating जो है rocks, chattan, murti जो अगर हम age को पता करना है uranium और carbon dating जो है पता करना है तो, okay next question है in LPG the main component LPG का main component जो क्या होता है butane, okay याद रखेगा butane जो है LPG का main component है next question है हमारा which of the following gases directly responding for the depletion of ozone layer cancer है chlorofluorocarbon CFC जो है वो ozone layer के लिए responsible होती है depletion of ozone layer is through chlorofluorocarbon okay next question देखते हैं who discovered DNA okay DNA का full form क्या है भी देखे dioxinuclear acid ठीक है ये तो है DNA का full form इसको जो है discover किसने किया था इसको गया था James Watson and Francis Frankis Crickne first A option सही है next question is the process of transfer of hereditary character from one generation to another is known as तो जो process है transfer करने की hereditary की इसको क्या बोलते हैं वो है genetics इसका D option सही है next question is 30 वो है in which organ of the human body are the RBC formed after child birth अच्छा देखें after child birth की बात करें तो वो कहां पर form होता है organ of the human body are the RBC formed RBC कहां form होता है RBC होता है अगर हम after child birth बात करें तो born marrow में होता है और अगर हम और अगर हम before child birth बात करें तो वो उस cancer है liver तो दोनों ही option आपको दिख रहे हैं और आप इसको ध्यान से पढ़ सकते ओके फ्रेंट अगर आप वीडियो अगर पसंद आई हो थोड़ी भी पसंद आई से प्लीज फ्रेंट लाइक कीजे शेयर कीजे जादा से जादा सब्सक्राइब कीजे मेरे चैनल को थैंक यू फ्रेंट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में